Hello students, myself Pradeep Gupta sir present the general knowledge of class 6. Today we learn the lesson number first, Migrating Animals. बच्चों आज हम लोग पलायन करने वाले जानवरों के बारे में इस लेसन में पढ़ेंगे, G.K. के पहले लेसन में। तो सबसे पहले पहले माइग्रेटिंग एनिमल्स के बारे में कुछ चीज़ें हम लोग जान लें। Animals migration is a long distance movement of different animals on a seasonal basis. कह रहा है कि मौसम के आधार पर, मौसमी आधार पर जब कोई जानवर बहुत लंबी दूरी तय करके एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है, पलायित हो जाता है, तो उसे हम माइग्रेशन या पलायन कहते हैं। अब अव्रजन भी इसका शुद्ध हिंदी होता है, लेकिन अव्रजन से आप लोग पलायन रखिए। Animal migrate for a variety of reason. Animals जो है, जानवर जो है, बहुत सारे कारणों से माइग्रेट करते हैं, पलायन करते हैं। वे कारण कौन कौन से हैं? टू फाइंड फूड, अपना भोजन खोजने के लिए, और मोर फेवरेबल लिविंग और ब्रीडिंग कंडीशन, और वे अपने रहने के लिए अथवा अपने बच्चों को जन्म देने के लिए उपयुक्त, उपयुक्त स्थान की खोज में वो पलायित हो जाते हैं। यहाँ पर अलग-अलग जानवरों के बारे में हमको कुछ क्लूज दिए गए होंगे। इन दिए गए हेल्प बॉक्स से उन जानवरों के बारे में पता लगाना है। हमें किन किन जानवरों के बारे में खोजना है, ढूंढना है, सीखना है। ग्रे व्हेल के बारे में, विशन के बारे में, स्नो गूज के बारे में, आर्कटिक टर्न के बारे में, कैरीबाउ के बारे में और अम्ब्रेला बर्ड के बारे में हम लोगों को जानना है और सीखना है। तो स्टूडेंट्स लेट्स स्टार्ट. अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, इस बर्ड को पहचानिए। सामने एक बर्ड का तस्वीर दिया गया है, उसके बारे में कुछ लिखा है जो मैं पढ़ रहा हूँ। This is a small bird, यह एक छोटी सी चिड़िया है। That makes the longest migration among birds, यह सभी चिड़ियाओं में सबसे लंबी दूरी का माइग्रेशन करती है, पलायन करती है। It's breeds in Arctic tundra, यह उत्तरी ध्रुव जो है, जिसको हम लोग आर्कटिक कहते हैं, आर्कटिक टुंड्रा में यह अपने बच्चे को जन्म देती है। But flies to the edge of the Antarctica during the winter, लेकिन जाड़े के मौसम में यह उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव स्थित अंटार्कटिका तक पहुंच जाती है। बच्चों, इस बर्ड का नाम हम लोग जानते हैं क्या? Let's guess. This bird is Arctic tern. इस बर्ड को हम लोग क्या कहते हैं? आर्कटिक टर्न कहते हैं। Now move to question number 2।
Also called an American buffalo. इस जो तस्वीर है, इस तस्वीर में जो चित्र में जो दिया गया है एनिमल, उसको हम लोग अमेरिका का भैंसा भी कहते हैं। It is the heaviest land animal in North America. ये नॉर्थ अमेरिका का सबसे भारी जानवर है। It use to migrate across the great plains of North America in large herd. यह बहुत बड़े बड़े झुंड में, बड़े बड़े झुंड में नॉर्थ अमेरिका के मैदानों की ओर पलायित कर जाता है। क्या हमने इस जानवर को पहचाना, जाना? This is wisent. यह क्या है? यह विसन है। इसको हम लोग मिथुन भी कहते हैं हिंदी में। क्वेश्चन नंबर थर्ड, इस तस्वीर को ध्यान से देखिए, तस्वीर से ही आपको क्लू निकलेगा। This is the longest migrating mammals which migrate about 12,500 miles each year. कह रहा है कि यह सबसे अधिक पलायित होने वाली, अप्रजमन करने वाली मैमल्स है, ये स्तनपायी है जो लगभग एक वर्ष में 12,500 माइल की दूरी तय कर लेती है। क्या हम लोगों ने इसे पहचाना? This is the grey whale. यह क्या है? यह ग्रे व्हेल है। Move to the next question. इस बर्ड को आप अच्छे से पहचानिए। इस बर्ड के बारे में कुछ क्लूज दिए गए हैं। This is a migrating bird from North America. यह उत्तरी अमेरिका का माइग्रेट करने वाला एक पक्षी है। They are strong flyers and breed in Arctic tundra. यह उड़ने में काफ़ी शक्तिशाली होता है, अच्छे उड़-, उड़ने वाला यह पक्षी है जो टुंड्रा प्रदेशों में ब्रीड करता है, अपने बच्चों को पैदा करता है। Then migrate in winter to the south western British Columbia in the south. कह रहा है कि जाड़े के मौसम में, विंटर सीजन में, यह टुंड्रा से, उत्तरी ध्रुव से यह साउथ वेस्टर्न ब्रिटिश कोलंबिया के दक्षिणी छोर तक पहुंच जाता है। क्या हम लोगों ने इस पक्षी को पहचाना? इस पक्षी का नाम है स्नो गुज। क्या नाम है इसका? Snow goose. Move to the next question. This has a tuft of forward facing black feathers on its head. इसके सिर पर एक काले रंग का क्राउन की तरह का एक फेसिंग लगा होता है। It is an Altitudinal migrant, यह जो है यह देशांतर की ओर मुड़ने वाला माइग्रेट है। It migrate to different altitudes in the mountains instead of migrating across the land. यह धरती को छोड़ करके, भूमि को छोड़ करके पहाड़ों पहाड़ों पर यह घूमता रहता है। क्या हम लोगों ने इस बर्ड को पहचाना? This is called the umbrella bird. इसे हम क्या कहते हैं? अम्ब्रेला बर्ड कहते हैं। Move to the next question. This is the longest migrating land animal. It is closely related to the reindeer. They migrate in huge herd across the tundra, traveling over 800 miles each year. कह रहा है कि यह धरती पर लैंड एनिमल में सबसे अधिक दूरी तक माइग्रेट करने वाला जानवर है। यह रेनडियर परिवार से काफ़ी नज़दीकी रखता है। यह जो है टुंड्रा से शुरू कर कर के लगभग 800 माइल तक प्रत्येक साल यह पलायित होता रहता है, माइग्रेट करता रहता है। क्या हम लोगों ने इसे पहचाना? This is caribou. इसे हम क्या कहते हैं? कैरिबाउ कहते हैं। Students, do you know that many animal migrate to avoid bad weather, to find food और रिप्रोड्यूस रिप्रोड्यूस। बहुत सारे जो कई जानवर जो होते हैं वह ख़राब मौसम से बचने के लिए या अपने भोजन की खोज में या प्रोडक्शन करने के लिए, रिप्रोडक्शन करने के लिए, जनन करने के लिए एक जगह से दूसरे जगह तक माइग्रेट करते हैं। टर्माइट, दीमक एंड अर्थवॉर्म, केंचुआ migrate from near the surface to deep in the soil. दीमक और केचुआ जो जीव होते हैं, कीड़े होते हैं, यह टॉप सरफेस ऑफ सॉइल से, मिट्टी के ऊपरी भागों से यह ज़मीन के काफ़ी भीतर तक माइग्रेट कर जाते हैं। तो ये ज़्यादा interesting fact about the migrating animals. बच्चों, ये Class-6 का पहला लेसन था, पहला वीडियो है मेरा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। श्री कृष्ण Shree Hans Krishna Vidyasthali Kanti YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि सिक्स क्लास का G.K. जब मैं डालता रहूँगा तो आपको इसके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आपका कोई भी वीडियो छूटेगा नहीं। Thank you for watching my channel during the lockdown. Till goodbye.